मेरे प्रिय छात्रों, आज इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे जो है कि अध्याय नौ, जो कि है आपका साधारण एवं चक्रवृद्धि ब्याज। तो इस वीडियो में हम लोग केवल जो है साधारण ब्याज के बारे में हम लोग बात करेंगे और साधारण ब्याज से जो कुछ संबंधित जो है कि जो भी आपके सूत्र हैं उन सूत्रों को हम लोग देखेंगे और उस जो भी मैं सूत्र बताऊंगा आपको जो है कि उस पर एग्जाम्पल भी मैं समझाऊंगा, ताकि पूरा जो है कि आपको कंसेप्ट जो है कि क्लियर हो जाएगी, कैसे जो है सवाल आपका दे सकता है। और हाँ, शुरू से लेकर जो है कि अंत तक हमारे साथ जुड़े रहेगा और आपको यदि वीडियो ये अच्छा लगेगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को जो है कि ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए हम लोग बात करते हैं, पहला है ब्याज। किसके बारे में? ब्याज के बारे में। तो ब्याज क्या होता है, ध्यान दीजिएगा। यानी कि ब्याज आपका वही होता है, यदि ब्याज की बात हम लोग करते हैं तो ब्याज आपका क्या कहलाएगा। जैसे मान लीजिए आप किसी व्यक्ति से कुछ रुपए उधार लेते हैं, जैसे हम एग्जाम्पल के तौर पर मान लेते हैं, यदि मैंने जो है कि किसी व्यक्ति से सौ पाँच सौ रुपये उधार लिए, कितना रुपये? पाँच सौ रुपये उधार लिए, और उधार देने के समय यदि पाँच सौ रुपया मैंने उधार दे दिया और इसके बाद भी जो है कि यदि हम लोग मान लो पचास रुपया यदि एक्स्ट्रा देते हैं, तो जो आपका ये एक्स्ट्रा चार्ज लग रहा है वही आपका कहलाता है क्या? ब्याज। ठीक है, यानी किसी व्यक्ति से आप पाँच सौ रुपया उधार लिए हैं और उधार जब आप चुकता करने जाते हैं, यानी कि उधार को जो है कि आप उसको वापस करने जाते हैं, तो वह कहता है कि मुझे पचास रुपया एक्स्ट्रा और चाहिए, पचास रुपया एक्स्ट्रा और चाहिए, क्योंकि ये तो आपका पूरा उसका जो है कि धन है, पचास रुपया उसको वो तो आपको दिया था, सॉरी पाँच सौ रुपया तो आपको वो दिया था ना। अब पाँच सौ रुपया के बाद जो है आपको अतिरिक्त राशि जितनी देनी पड़ रही है वही आपका कहलाता है क्या? ब्याज। तो पाँच सौ रुपया ये तो आपका टोटल उसके धन हो गया, और एक्स्ट्रा जो चार्ज ले रहा है पचास रुपया, यही आपका कहलाएगा क्या? ब्याज। क्या कहलाएगा? ब्याज। यानी कि जितनी आप किसी से पैसा उधार लेते हैं, उधार को चुकता करने यदि आप जाते हैं तो उधार जितना आप लिए हैं उतना देने के बाद यदि एक्स्ट्रा आपको पैसा और देना पड़ता है तो जितना आप एक्स्ट्रा पैसा देंगे वही आपका कहलाता है क्या? ब्याज कहलाता है। तो उम्मीद होगी मेरे प्रिय छात्रों कि ये जो है आपको ब्याज समझ में आया। ठीक है, यानी किसी भी व्यक्ति से हम लोग जितनी राशि धन, किसी भी व्यक्ति से यदि हम लोग जितना धन लेते हैं और यदि उस धन का यदि एक्स्ट्रा चार्ज यदि देना पड़ता है, यानी कि उस धन को देने के बाद, उधार तो आप जितना लिए हैं वो तो आपको देना ही पड़ेगा उधार, और उतना उधार देने के बाद आपको यदि एक्स्ट्रा चार्ज ले रहा है, यानी एक्स्ट्रा आप जो है कि धनराशि दे रहे हैं, यानी एक्स्ट्रा पैसा आप उसको दे रहे हैं, तो वही आपका कहलाएगा क्या? ब्याज। जैसे एक बार और मैं एग्जाम्पल समझा देता हूँ, देखिए किसी व्यक्ति को मैंने 250 रुपया वापस कर दिया, ध्यान दीजिएगा, किसी व्यक्ति को मैंने 250 रुपया वापस किया जो हम उधार लिए थे, और इस 200 टोटल जो ध्यान दीजिएगा 250 रुपया मैंने उधार उसको दिया है और उस उधार में जो है कि ब्याज भी है, उस उधार में क्या है, ब्याज भी है। मैंने उधार में उधार जिससे जिस व्यक्ति से मैंने उधार लिया था उधार उसको दे दिया, और टोटल जो उधार आपका जब हम मैंने उधार दिया तो टोटल उधार जो है उसको आ, टोटल उसका जो उधार लिया, उधार जो है कि हम लिए थे टोटल जो है उसको जो है दो सौ पचास रुपया दिए। दो सौ पचास रुपया में यदि मैंने सौ दो सौ रुपया उसे उधार लिया था, दो सौ पचास रुपये में मैंने उसे दो सौ रुपया यदि उधार लिया था तो ये बताइए उसका ब्याज कितना हुआ। दो सौ पच दो सौ रुपया मैंने लिया हुआ था और उसको उधार देते समय यानी कि जब उसको उसका उधार चुकता करने, करने हम जाते हैं तो उसको यदि दो सौ पचास रुपया मैं देता हूँ तो उसका जो ब्याज है दो सौ रुपये का ब्याज कितना हुआ, तो दो सौ रुपया का ब्याज आपका हो गया टोटल का रुपया पचास रुपया। तो ये रहा आपका क्या ब्याज, ठीक है, ये क्या रहा ब्याज। किसी भी बैंक में जाते हैं या किसी भी व्यक्ति से यदि आप लेते हैं, किसी व्यक्ति से जैसे मान लीजिए आप सौ रुपया ले लिए, किसी व्यक्ति से कितना सौ रुपया, या बैंक से यदि आप उधार लिए हैं, बैंक से यदि आप मान लीजिए सौ रुपया उधार लिए हैं और बैंक को आप जिस समय पैसा दे रहे हैं, उसका उधार वापस जिस समय कर रहे हैं, यदि आपसे वह तीन सौ रुपया लेता है, कौ सौ रुपया, तीन सौ रुपया लेता है, तो आपको पता हो जाना चाहिए कि ब्याज आप कितना दिए हैं, ब्याज आप कितना दिए हैं। बैंक से उधार लिए सौ रुपया, देना पड़ा तीन सौ रुपया, तो ब्याज कितना आपका लगा दो सौ रुपया। तो ये रहा आपका क्या ब्याज। तो उम्मीद होगी मेरे प्रिय छात्रों कि ये जो है ब्याज आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया है कि किस समय हम लोग ब्याज देते हैं और ब्याज कब जो है कि हम लोग फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको अच्छी तरह समझ में आई। अब ब्याज दो प्रकार के होते हैं, एक तो आपका होता है साधारण ब्याज और दूसरा क्या होता है चक्रवृद्धि ब्याज। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे साधारण ब्याज और साधारण ब्याज कैसे फाइंड करते हैं वो भी हम आपको समझाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। बात करते ये तो आप ब्याज समझ गए अच्छी तरह से, और हाँ वीडियो आपको वास्तव में अच्छा लग रहा है तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर भी जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं आगे, मूलधन की बात करते हैं मेरे प्रिय छात्रों, क्या मूलधन, ठीक है। अब देखिए किसी भी मूलधन है, यदि किसी व्यक्ति से उधार ली गई राशि, यदि किसी व्यक्ति से उधार ली गई या दी गई धनराशि को हम लोग मूलधन कहते हैं। यदि कोई किसी व्यक्ति से मैंने उधार लिया, किसी व्यक्ति से मैंने उधार लिया या किसी व्यक्ति को मैंने उधार दिया, तो वह आपका क्या कहलाएगा, मूलधन आपका कहलाएगा। क्या कहलाएगा, मूलधन। मूलधन का मतलब क्या हुआ, जैसे मैंने जो है कि अब पचास रुपया, किसी व्यक्ति को मैंने पचास रुपया दिया, कितना रुपया दिया? पचास रुपया दिया, तो ये अब मेरा मूलधन है। ये क्या है? मेरा मूलधन है। किसी व्यक्ति को यदि मैंने दे आ, मैं जो है कि पैसा देता हूँ या किसी व्यक्ति से पैसा लेता हूँ या किसी बैंक में जो है कि मैं पैसा जमा करता हूँ या किसी बैंक से मैं पैसा लेता हूँ, ठीक है, तो वही आपका कहलाएगा क्या? मूलधन। जितनी आप धनराशि लेंगे वह आपका क्या कहलाएगा? मूलधन। जैसे जैसे मान लीजिए मैंने बैंक में जो है कि एक हज़ार रुपया जमा किया, मैंने बैंक में एक हज़ार रुपया जमा किया, यदि मैंने ये एक हज़ार रुपया जो जमा किया हुआ है ये अब मेरा मूलधन है। ये क्या है? मेरा मूलधन है, क्योंकि मैंने इतना इतना जो है कि पैसा जमा किया हुआ है। और यदि हम देखते हैं कि दो वर्ष जो बाद है मेरा जो पैसा हो जा रहा है एक हज़ार एक सौ, एक हज़ार रुपया तो मेरा मूलधन था, लेकिन जब बैंक में हम गए दो वर्ष बाद जब मैंने बैंक में जाकर अपना खाता चेक किया तो उसमें ग्यारह सौ रुपया हो गया। कितना रुपया? ग्यारह सौ रुपया। जो आपका ब्याज बढ़ा हुआ है, ब्याज कितना बढ़ा हुआ है? सौ रुपया का ब्याज आपका क्या हुआ है? बढ़ गया। समझ में आई बात? तो एक हज़ार पर दो वर्ष में जो है कि सौ रुपया ब्याज बढ़ा हुआ है। अब ये ध्यान दीजिएगा, बात बात करते हैं दर की, तो ये आपको मूलधन पता हो गया ना। ये बात करते हैं दर, क्या बात करते हैं? दर। तो दर जो है, आ, दर जो राशि है, जितने परसेंटेज की दर से आपका ब्याज लागू किया जाता है, दस परसेंट, बारह परसेंट, बीस परसेंट, जितने दर से आपको जो है कि ब्याज जो है कि लागू किया जाएगा, जितने दर से जो है कि ब्याज आपका लागू किया जाएगा वह कहलाता है क्या? दर। जैसे आर परसेंटेज, कहीं भी आपका परसेंटेज आता है तो समझिएगा कि वह दर है, वो क्या है? दर। तो यहाँ पर जैसे मान लीजिए हम कह दिए पाँच परसेंटेज की दर से, ठीक है, वार्षिक ब्याज कितने परसेंटेज की दर से? पाँच परसेंटेज की दर से जो है कि लागू हो रही है। तो आप समझिए कि तुरंत ये दर है जिसको हम लोग आर से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं? आर से डिनोट करते हैं। समझ में आई? तो ये आप दर समझ गए, जो भी परसेंटेज जितना जितना रुपए का जितना परसेंटेज ब्याज लगेगा वह आपका दर कहलाता है। और मूलधन जितना पैसा आप लेंगे या किसी को जितना पैसा आप देंगे वह आपका टोटल मूलधन होगा। समझ में आई बात? तो इसमें आपको समझ में आ गया होगा कि इसमें ब्याज कितना बना आपका, एक हज़ार पर ब्याज कितना बना दो वर्ष के लिए, आपका सौ रुपया जो है कि ब्याज आपका बना हुआ है, ठीक है ना। तो ये चीज़ें कंडीशन आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई होंगी। तो चलिए इसके साथ हम लोग बढ़ते हैं समय। और हाँ, समय तो आपको पता ही है, समय जितने समय के लिए आप पैसा उधार लेते हैं, दो वर्ष के लिए, चार वर्ष के लिए, पाँच वर्ष के लिए, वो आपका समय है, जो कि आपका वर्ष में भी हो सकता है, महीने में भी हो सकता है, ठीक ना। जरूरी नहीं कि वर्ष में हो, महीने में भी आपका समय हो सकता है। तो जो समय है वह वर्ष में भी हो सकता है और आपका महीने भी समय हो सकता है, दिन में भी समय हो सकता है, ये नहीं कि बीस दिन चालीस दिन, ठीक ना। तो वो आपका आ जाएगा किसमें? टाइम में। तो समय समझ गए, दर समझ गए। इसके बाद हम लोग बात करते हैं मिश्रधन। क्या? मिश्रधन।
तो जो आपका मिश्रधन होता है मेरे प्रिय छात्रों, जो आपका मिश्रधन होता है, यह जो मिश्रधन होता है यह होता है मूलधन आप प्लस आपका क्या, मूलधन प्लस आपका बनता है क्या, ब्याज। यानी कि मूलधन और ब्याज का जो योग है वही कहलाता है आपका क्या, मिश्रधन कहलाता है। क्या कहलाता है, मिश्रधन। क्या कहलाता है, मिश्रधन। जैसे पाँच, जैसे आपको मान लीजिए छः सौ रुपया हुआ, छः सौ रुपया आपका मूलधन है, और जैसे मान लीजिए ब्याज आपका बढ़ गया दो सौ रुपया, आ वो भी मान लीजिए ब्याज जब बढ़ेगा तो समय लगेगा कि नहीं लगेगा। जैसे मान लीजिए पाँच वर्ष में दो सौ रुपया बढ़ गया, पाँच वर्ष में दो सौ रुपया बढ़ गया, तो ये तो आपका टाइम है, कितना है टाइम, और हाँ उसमें दर भी तो होगा, इतने परसेंटेज की दर से बढ़ रहा है। जैसे मान लीजिए इसमें आपका बढ़ रहा है पाँच परसेंट की दर से, कितने परसेंट की दर से, पाँच परसेंट की, तो ये आपका आर का वैल्यू हो गया। और ये जो छः सौ रुपया है यह आपका मूलधन होता है, और मूलधन को डिनोट करते हैं हम लोग किससे, पी से। और ये जो आपका ब्याज है, अब ये कह रहा है कि मूलधन और ब्याज को यदि हम लोग ऐड कर दें तो टोटल पता चलेगा क्या, मिश्रधन। यानी कि मिश्रधन जब भी आपका दिया रहेगा तो समझ जाइएगा मेरे प्रिय छात्रों कि मिश्रधन में आपका मूलधन भी माल जुड़ा हुआ है और क्या जुड़ा हुआ है, ब्याज। यानी कि मूलधन भी है, मूलधन में जो है कि मिश्रधन, सॉरी मिश्रधन में जो है कि आपका मूलधन भी होता है और क्या होता है, ब्याज। ये ना समझिएगा कि एक ही है, यानी कि जो भी जब भी मिश्रधन देगा तो आप तुरंत समझिएगा कि उसका मूलधन यानी कि टोटल उसका जो धन था वो भी है और उसमें ब्याज भी शामिल है, किसमें, मिश्रधन में। जब भी मिश्रधन देगा प्रश्न में समझिएगा कि उसमें जो है कि मूलधन भी आपका शामिल है और आपका ब्याज भी शामिल है। समझ में आई कंडीशन? तो ये चीज़ें आपको अच्छी से समझ में आ गई ना। चलिए, वास्तव में अच्छा लग रहा है वीडियो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं साधारण ब्याज की तरफ। किसके तरफ? साधारण ब्याज की तरफ। तो जरा समझिएगा, यहाँ पर मैं सब कुछ लिख दिया हूँ, ठीक ना। अब देखिएगा यहाँ पर साधारण ब्याज है, साधारण ब्याज से संबंधित कुछ सूत्र है जो कि मैं अभी बताया हूँ, ठीक है, अभी बताया हूँ ना कि साधारण ब्याज बराबर होता है क्या, मूलधन गुणे दर बटा में समय, यानी कि इसको मैं अभी बताया नहीं हूँ, अब बता रहा हूँ, यानी कि इसको मैं बता चुका हूँ। तो यानी कि साधारण ब्याज जिसे हम लोग एस आई कहते हैं, मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा में क्या होता है, सौ, यानी कि पी आर टी बटा में क्या, सौ। जहां पर हम लोग मूलधन को पी बोलते हैं, दर को आर बोलते हैं और टी को क्या, समय, यानी कि समय को हम लोग टी से इंडिकेट करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर बात करते हैं मिश्रधन को हम लोग ए कहते हैं, तो मिश्रधन में अब मैं पहले ही बताया हूँ कि मिश्रधन में आपका जो है कि ब्याज और मूलधन दोनों शामिल होता है, किसमें, मिश्रधन में, ठीक है।
तो यहाँ पर जरा समझने वाली बात यह है कि जो आपका साधारण ब्याज होता है, साधारण ब्याज हमेशा मूलधन पर दिया जाता है। साधारण ब्याज हमेशा किस पे? मूलधन पर। आप किसी भी व्यक्ति से यदि उधार जितना लेते हैं या किसी व्यक्ति को उधार जितना देते हैं या बैंक से जितना उधार लेते हैं, तो जो आप उधार जितना रुपया उधार आप ले रहे हैं, ले रहे हैं ना, उसी पर जो है कि ब्याज लगता है। तो उसे हम लोग कहते हैं क्या? साधारण ब्याज। जितना आप रुपया लेंगे केवल उसी पे जो है कि आपका ब्याज लगेगा, न कि ये नहीं कि दस वर्ष में जो है कि इतना टैक्स लगेगा, इतना वो लगेगा, ये नहीं। जितना आप जो है कि ब्याज ले, यानी कि जितना आप जो है आप मूलधन ले रहे हैं, जितना आप पैसा ले रहे हैं, केवल उसी का जो है ब्याज लगेगा। ठीक है। अब ब्याज लगता है तो कभी भी साधारण ब्याज जब लगता है तो आप जैसे मान लीजिए आपको पी बराबर आपका जो है कि पाँच सौ रुपया आपको दे दिए हम, सपोज दे देखिए एग्जाम्पल मैं बता रहा हूँ, या जैसे मान लीजिए मैंने आपको दो सौ रुपया दे दिया, यानी कि मैंने आपको दो सौ रुपया दिया हुआ है, कितने बरिस के लिए दिया हुआ है? जैसे मान लीजिए टाइम हम दे दे भाई दो वर्ष के लिए आपको दे रहे हैं, कितने बरिस के लिए? दो बरिस के लिए। और मैं कहता हूँ कि इतने इतने परसेंटेज का जो है कि वार्षिक ब्याज लगेगा। और जैसे मान लीजिए मैं कह दूं कि जो मेरा आर है, यानी कि जो ब्याज मैं दे रहा हूं, यानी कि आपका जैसे मान लीजिए तीन परसेंटेज या चार परसेंटेज कर दीजिए, कितने परसेंटेज? चार प्रतिशत की दर। यानी कि देखिएगा मैंने आपको दो सौ रुपया दिया, दो सौ रुपया दिया कितने वर्ष के लिए? दो वर्ष के लिए। आज समय यानी कि सॉरी समय तो आपका दो वर्ष हो गया, आज जो ब्याज की दर है चार परसेंट लागू होगी, वार्षिक है। देखिए जो ब्याज की दर है हमेशा क्या वार्षिक हो, ये वार्षिक में है, ठीक है, इसमें वार्षिक दर यानी कि चार परसेंटेज की दर जो है वार्षिक है, यानी कि वर्ष भर, यानी एक बरिस का चार परसेंटेज जो है आपका लिया जाएगा दो सौ पे, ठीक है। तो आपका देखिए कभी भी ये जो मूलधन है ना, यानी कि ब्याज, साधारण ब्याज जो है कभी भी आपका मूलधन पर लिया जाता है, जितने समय के लिए आप लें उसी पे जो है कि आपका लागू किया जाएगा, यानी कि आपका चार परसेंटेज के जो है कि वार्षिक ब्याज आपका लग रहा है, कब बरिस के लिए? दो बरिस के लिए। तो आखिर में दो सौ रुपये का ब्याज कितना होगा? तो बस दो सौ रुपये का ब्याज आपका कितना होगा तो आपको पता ही है कि एस आई बराबर आपका होता है पी आर टी। क्या होता है पी आर टी बटा में क्या होता है सौ। समझिए ध्यान से, पी भाई मूलधन कितना था, यहाँ पर नीचे में कर देता हूँ, मूलधन आपका दो सौ रुपया था, दर कितना था चार हो गया, और टाइम कितना था दो वर्ष, बाटा में क्या हो गया सौ, ऐसे है क्या हुआ कट गया, दो दूनी के नहीं यहाँ पर दो चौके आठ, आठ दूनी के सोलह, सोलह रुपया। यानी कि जब दो बरिस के लिए दो सौ रुपया आप लेंगे ना तो आपको ब्याज देना पड़ेगा कितना, सोलह रुपया आपको ब्याज देना पड़ेगा। कितना रुपया देना पड़ेगा? सोलह रुपया आपको ब्याज आपको देना पड़ेगा, उससे ज़्यादा नहीं देना पड़ेगा। कौ रुपये पर? दो सौ रुपये पर।
दो सौ रुपये पर कौ रुपया, सोलह रुपया। क्या समझ में आई बात ना? ये बहुत simple रहा। इसके बाद ये तो मैंने आपको एक एग्जाम्पल भी समझा दिए, और हाँ एक मैं प्रश्न लिख लेता हूँ एग्जाम्पल के तौर पे, और इस इसमें जो है कि बस हम लोग इतना ही जो है कि हल करेंगे <clears throat> दो पे। तो ये तो आपको मिश्रधन, आपका मूलधन और ब्याज, आपको इसी में आपसे पूछ दे कि भाई आप जरा मिश्रधन बता दीजिएगा कितना है, तो मिश्रधन आपको कितना हो जाएगा, आपका दो सौ रुपया मूलधन है, आप प्लस हो जाएगा, ब्याज कितना है आपका, ब्याज कितना है, सोलह रुपया ब्याज था ना, आपका कितना हो जाएगा सोलह रुपया। तो टोटल आपका मूलधन, टोटल जो है आपका मिश्रधन हो जाएगा दो सौ सोलह रुपया। समझ में आई बात? यानी कि ये टोटल आपका मिश्रधन है। तो आपको पता ही है कि मिश्रधन में जो है आपका मूलधन भी शामिल होता है और क्या ब्याज भी आपका शामिल होता है। तो चलिए इसी के साथ हम लोग एग्जाम्पल एक समझ लेते हैं। तो चलिए यहाँ पर जो है कि हम एक एग्जाम्पल भी लिए हैं और अभी जो है कि मैं आपको एक एग्जाम्पल भी बताया हूँ। तो बस कुछ नहीं करना है, बस आपको ये भी बता पता है कि साधारण जो ब्याज होता है हमेशा मूलधन पर ही दिया जाता है, उस पर कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज लिया नहीं जाता है। जितना ब्याज होगा तो आपको तो देना ही पड़ेगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर हम लोग सोल्यूशन करके देखते हैं क्या आपसे पूछा है। बहुत ही ईजी तरीके से आपका हल किया जाएगा, बस फार्मूले पे आपको पुट करना है, कुछ नहीं करना है। आप तुरंत आंसर पता कर लिए होंगे कि आपको कितना होगा। तो चलिए मैं सोल्यूशन भी करके दिखा देता हूँ कि आपका कितना होगा। देखिए दे रखा है कि पाँच हज़ार का, तो पाँच हज़ार जो भी रुपया है वो तो आपका मूलधन है, पाँच हज़ार रुपया का चार परसेंटेज वार्षिक दर से दो वर्ष का साधारण ब्याज कितना होगा। देखिए परसेंटेज जो दर है आपकी कितनी है, चार परसेंटेज की दर है, दो वर्ष के लिए लागू किया जा रहा है। तो आपको पता ही है कि जितना स्टार्टिंग में आपका पैसा होगा वह पी होता है, यानी कि पाँच हज़ार रुपया टोटल पैसा है। जो दर आर है, कैपिटल आर जो आपको ला, आपका लागू किया गया है चार परसेंटेज की दर। समझ में आई बात? टाइम कितना वर्ष के लिए है भाई, दो वर्ष के लिए है। तो आपसे पूछा है कि साधारण ब्याज यानी कि एस I कितना होगा, तो आपको पता है कि एस I बराबर आपका होता है पी आर टी बटा में क्या सौ। ज़्यादा दिक्कत नहीं, पी आपका कितना है मूलधन आपका है पाँच हज़ार गुणे टाइम, सॉरी दर कितना है चार परसेंटेज की, टाइम कितना है दो वर्ष के लिए, बटा में क्या सौ, कटा दीजिए भाई। यहाँ पर देखिए चार दूनी के आठ हो जाएगा, आठ पच्चीस कितना हो जाएगा चालीस, यानी कि आपका चार सौ रुपया। जो आपका जो है पाँच हज़ार पर जो चार परसेंटेज का वार्षिक ब्याज लगाया गया है वहाँ पर दो वर्ष के लिए लगाया गया है, तो आपका जो है कितना हो जाएगा पाँच हज़ार पर चार सौ रुपया आपका ब्याज होगा पाँच हज़ार पर। तो पाँच हज़ार पे चार सौ रुपया हो गया। तो टोटल आपका मिश्रधन यदि पूछ देता है, इसी में कह देता है कि भाई मिश्रधन भी निकालिए, तो आपको पता है ना कि मिश्रधन ए बराबर होता है मूलधन पी यानी कि पाँच हज़ार आप प्लस आपका ब्याज होता है, यानी क्या होता है चार सौ। तो ये भी हम लोग को पता है कि मिश्रधन में हमेशा जो है कि ब्याज भी शामिल होता है, यानी कि मूलधन के साथ यदि ब्याज को जोड़ दें तो आपका टोटल मिश्रधन पता होता है, तो आपका हो जाएगा पाँच हज़ार चार सौ रुपया, यानी कि ये जो है आपका क्या हो गया मिश्रधन आपका हो गया।
ठीक है, यदि मैं आपसे कभी पूछ देता हूं कि ये बताइए मेरे प्रिय छात्रों, यदि आपका मिश्रधन पाँच हज़ार चार सौ रुपया है, आप पाँच हज़ार चार सौ रुपया में आपका मूलधन जो है कि पाँच हज़ार है, तो ब्याजवा कितना होगा? चार सौ होगा कि नहीं होगा? होगा ना। तो ये कंडीशन बनी मेरे प्रिय छात्रों। उम्मीद होगी कि जो भी मैं इस वीडियो में प्रश्नों का सॉल्यूशन कराया हूँ, एग्जाम्पल भी आपको समझाया हूँ, दो एग्जाम्पल मैं समझा चुका हूँ, एक तो मैंने लिख कर समझाया हुआ है, वैसे जो है कि आपका वैल्यू जो दिया हुआ था वैसे समझाया हूँ, और हर जो है एक स्टेप आपको समझ में आ गया होगा। और हाँ, अगले वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा साधारण ब्याज से संबंधित जो आपके दो सूत्र हैं उस पे जो है कि आपको मैं सवाल बताऊंगा, एग्जाम्पल आपको समझाऊंगा, ताकि जब भी हम लोग प्रश्नों का सोल्यूशन करेंगे तो आपको कोई भी दिक्कत न हो किसी भी प्रश्नों का सोल्यूशन करने में। चलिए दोस्तों, और हाँ, वीडियो यदि आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और हमारे साथ अभी तक नहीं जुड़ पाए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा, और हाँ, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।